नमस्कार, मैं Bhoopendra Pandey Hindi Channel में आप सबका हार्दिक स्वागत करता हूं। और आज हम पढ़ने जा रहे हैं जयशंकर प्रसाद जी का एक अत्यंत प्रसिद्ध निबंध है यथार्थवाद और छायावाद। और यह इनके निबंध संकलन जो है काव्य कला तथा अन्य निबंध इसमें संकलित है। इसके पहले मैंने एक लेक्चर अपलोड किया था आचार्य रामचंद्र शुक्ल का काव्य में लोकमंगल की साधनावस्था। उसी कड़ी में यह मेरा दूसरा लेक्चर है जयशंकर प्रसाद जी के ऊपर। उस लेक्चर को जिन्होंने नहीं देखा है वे प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं और इसके डिस्क्रिप्शन में भी मैंने उसका लिंक डाल दिया है। चलिए आज हम समझने का प्रयास करेंगे यथार्थवाद और छायावाद के संबंध में जयशंकर प्रसाद जी का क्या विचार है। यथार्थवाद, जैसा कि आप जानते हैं, यथार्थवाद किसका चित्रण करता है? जो जैसा है, मतलब समाज में जो भी चीजें एक साहित्यकार देखता है, अवलोकन करता है, चाहे अच्छी हो या बुरी हो, वह उनका वैसा ही अपने साहित्य में उल्लेख कर देता है। अब कल्पना तो जरूरी है, थोड़ी मोड़ी कल्पना तो जरूर मिलाता ही है वह, लेकिन फिर भी समाज की जो सच्चाई है, क्योंकि साहित्य समाज का दर्पण होता है, जैसा भी देखता है, जैसा भी महसूस करता है, चाहे अच्छा हो या बुरा हो, उसका वह वर्णन अपने साहित्य में करता है। इसे हम कहते हैं यथार्थवाद, मतलब जो जैसा है, रियलिज्म। और दूसरा है छायावाद, जिसे हम अंग्रेजी में रोमांटिसिज्म के नाम से जानते हैं। तो छायावाद की प्रमुख विशेषताओं से आप भली भांति परिचित हैं। छायावाद के अंतर्गत क्या होता है? व्यक्ति केंद्रित जो मानसिकता है, जो कवि की निजी अनुभूतियां हैं, उसका वह वर्णन करता है। और पूरे पूरे जो उसमें दृश्यमान जो जगत है उसमें वह विराट सत्ता का, परमात्मा का प्रतिबिंब देखता है, प्रकृति का चित्रण करता है, अपनी अनुभूति का उल्लेख करता है, वर्णन करता है। इस प्रकार और एक रहस्यात्मकता का वातावरण सृजित करता है अपने काव्य में। तो यह होता है छायावाद। जयशंकर प्रसाद जी के क्या विचार आए ये देखते हैं। तो मैं वर्ड टू वर्ड आप मैं आपको एक्सप्लेन नहीं करूंगा, सिर्फ मैं इसकी संक्षेप में आपको समझा दूंगा इसका भावार्थ क्या है। जयशंकर प्रसाद जी का कहना है कि वर्तमान समय में साहित्य में दो प्रमुख प्रवृत्तियां दिखाई देती हैं, जिसे हम यथार्थवाद और छायावाद के नाम से जानते हैं। यह साहित्य का पुनरुद्धार काल, यह क्या होता है? पुनर्जागरण काल या फिर नवजागरण काल। आपको पता ही है कि जो पुनर्जागरण की शुरुआत हुई थी वह यूरोप में हुई थी, जिसे हम कहते हैं रेनासा। जो यूरोपीय जगत है उस समय 18वीं शताब्दी में तीन प्रमुख प्रवृत्तियां थी जिन्होंने पूरा हलचल मचा दिया था पूरे विश्व में। एक तो चार्ल्स डार्विन का विकासवाद था, और जो दूसरा जो है कार्ल मार्क्स का मार्क्सवाद है और तीसरा है फ्रायड। फ्रायड नाम के जो मनोविश्लेषणवादी हैं उनका चिंतन है। तो इन तीनों के फलस्वरूप जो उस समय जो चर्च की जो प्रमुखता थी, प्रधानता थी यूरोपीय देशों में, क्रिश्चियन सोसाइटी में जो चर्च की प्रधानता थी, पादरी लोगों की प्रधानता थी, तो उसके खिलाफत में, उनके विरोध में एक पुनर्जागरण की शुरुआत हुई, जिसमें चीजों को वैज्ञानिक तरीके से, लॉजिकल तरीके से देखने की शुरुआत हुई। इसे हम कहते हैं पुनर्जागरण या पुनरुद्धार या नवजागरण। भारतवर्ष में पुनर्जागरण की शुरुआत होती है गौतम बुद्ध से, जिन्होंने उस समय जो धार्मिक आडंबर थे, कर्मकांड थे, उसके विरोध में उन्होंने बौद्ध धर्म का प्रचलन किया। आधुनिक समय में राजा राम मोहन राय को भारत में पुनर्जागरण का अग्रदूत कहा जाता है और हिंदी साहित्य के अंतर्गत भारतेंदु हरिश्चंद्र को पुनर्जागरण का अग्रदूत कहते हैं। तो पुनर्जागरण काल में या नवजागरण काल में भारतेंदु हरिश्चंद्र ने जो आचार्य भरत मुनि का रस सिद्धांत है उसका पुनः महत्व प्रतिपादित किया और साहित्य के अंतर्गत साहित्य में जिन भावनाओं की अभिव्यक्ति हो रही थी उसमें वेदना तथा आनंद को नए ढंग से परिभाषित किया, उनको अभिव्यक्ति प्रदान किया। उनके प्रमुख नाटकों में एक नाटक है चंद्रावली, जिसमें रूप गोस्वामी की उज्ज्वल नीलमणि की परंपरा में रस सिद्धांत की उन्होंने व्याख्या करने का प्रयास किया। उसके पश्चात एक उन्होंने नाटक लिखा था सत्य हरिश्चंद्र, इसमें भी कर्म फल के बारे में उल्लेख किया। और एक तीसरा जो उनका नाटक था नील देवी, भारत दुर्दशा, इनके इस प्रकार के जो नाटक है उसमें जो राष्ट्र की वेदना को उन्होंने अभिव्यक्ति प्रदान की। तो इसे आप कह सकते हैं कि यह यथार्थवाद की शुरुआत थी भारत में। भारतेंदु हरिश्चंद्र ने लोगों के जीवन में जो वेदना थी, जो दुख था, जो पीड़ा था, जो संताप था, उसको अपने साहित्य में अभिव्यक्ति प्रदान की और जीवन के यथार्थ रूप का चित्रण शुरू किया। अब इस प्रेम योगिनी नाम का जो उनका जो रचना है वह इस ढंग का पहला प्रयास माना गया। इसी प्रकार उन्होंने देखी तुमरी काशी वाली कविता को भी जयशंकर प्रसाद जी का कहना है कि भारतेंदु हरिश्चंद्र की यह जो कविता है देखी तुमरी काशी, यह भी यथार्थवादी कविता है। भले इसमें प्रतीक विधान बहुत ही अच्छा नहीं रहा है, परंतु जीवन के यथार्थ रूप की अभिव्यक्ति इसी समय प्रारंभ हुई। इस प्रकार आप कह सकते हैं कि यथार्थवाद की शुरुआत किनके द्वारा हुई? भारतेंदु हरिश्चंद्र के माध्यम से हुई। इसके बाद यथार्थवाद और वेदना दोनों एक दूसरे के पूरक हो गए और वेदना और यथार्थवाद का स्वरूप धीरे धीरे स्पष्ट होने लगा। तो उस समय अव्यवस्था का दौर था, अंग्रेजों का शासन था, लोग देवी देवताओं पर बहुत ज्यादा आश्रित थे, उनकी स्तुति करते थे या फिर उनके वर्णन के माध्यम से अपनी भावनाओं को व्यक्त करते थे। लेकिन उस समय जो मनुष्य के जीवन में जो अभाव है, जो पीड़ा है, जो उनकी परिस्थिति है, उनका उल्लेख करने का साहित्य में सर्वप्रथम शुरुआत किया था भारतेंदु हरिश्चंद्र ने। राधिका कन्हाई सुमिरन को बहानो है वाला सिद्धांत कुछ निर्बल हो चला था। भिखारी दास नाम के कवि, नाम सुना होगा आपने, रीतिकाल के बहुत प्रसिद्ध कवि हैं। भिखारी दास का कहना था कि राधिका कन्हाई सुमिरन को बहाना है। उस समय यह सिद्धांत प्रचलित था कि मैं कविता लिखने का प्रयास कर रहा हूँ, यदि मेरी कविता लेखकों और कवियों को पसंद आ जाती है तब यह कविता ठीक है, नहीं तो यह मान लिया जाए कि मैं राधा कृष्ण का स्मरण कर रहा था। तो एक कुछ पंक्तियां आपने पढ़ी होंगी भिखारी दास की, आगे के कवि रिझ है तो कविताई राधिका करहाई सुमिरन को बहानो है, या जाकर आप पढ़ सकते हैं। तो यह धीरे धीरे उसमें निर्बल हो चला था। इसका परिणाम यह हुआ कि जो नए साहित्यकार आ रहे थे भारतेंदु हरिश्चंद्र के समय में, उन्होंने वे राधा कृष्ण रामचंद्र इत्यादि का जो वर्णन कर रहे थे वो आधुनिक समय की परिस्थितियों के हिसाब से कर रहे थे। इस प्रकार यद्यपि हिंदी साहित्य में पौराणिक युग की पुनरावृत्ति हुई और साहित्य भी समृद्ध हुआ, लेकिन जो नए लेखक आ रहे थे, जो नए कवि आ रहे थे, वे अपने समय की मांग के अनुरूप उनका चित्रण कर रहे थे। और भारतेंदु हरिश्चंद्र ने जो यथार्थवाद की जो शुरुआत किया था वह समय की जरूरतों के हिसाब से पुष्पित और पल्लवित भी हो रहा था। यथार्थवाद की जो प्रमुख विशेषता है उसमें लघुता की ओर साहित्यिक दृष्टिपात। लघुता की ओर साहित्यिक दृष्टिपात से तात्पर्य है जो पौराणिक जो बड़े बड़े महापुरुष हुए हैं हमारे पुराणों में या फिर जो देवी देवताएं हुए हैं, उनकी ओर से दृष्टि हटाकर जो आम जनता है, जिनके जीवन में दुख है, दर्द है, उम्मीदें हैं, आशाएं हैं, आकांक्षाएं, उनका वर्णन शुरू हुआ। मतलब आम आदमी के जीवन का चित्रण प्रारंभ हुआ। इसे कहा जाता है लघुता की ओर साहित्यिक दृष्टिपात। उसमें स्वभावतः दुख की प्रधानता और वेदना की अनुभूति आवश्यक है। तो लघुता की ओर साहित्यिक दृष्टिपात के अंतर्गत जो प्रमुख प्रवृत्ति थी वह थी आम जनता के दुख और उनकी वेदना की अनुभूति को अभिव्यक्ति प्रदान करना। और इनके अनुसार लघुता से उनका तात्पर्य है कि साहित्य के जो माने हुए सिद्धांत हैं, साहित्य के माने हुए सिद्धांत मतलब जिसके अंतर्गत पहले पौराणिक या बड़े बड़े उदात्त चरित्रों का चित्रण किया जाता था, उसके स्थान पर आम जनता की अनुभूतियों का, उनकी आशाओं, आकांक्षाओं, दुख, दर्द और पीड़ा का उल्लेख, उनके अभावों का उल्लेख किया जाने लगा। उसी समय एक तरुण आर्य संघ था, वह दल उपस्थित हो गया। और इनका मुख्य उद्देश्य क्या था? पौराणिक चरित्रों के माध्यम से यह बताना कि हमारा देश बहुत ही गौरवशाली है, हम बहुत ही गौरवशाली परंपरा से आते हैं, हमारी परंपरा बहुत ही महान और गौरवशाली है। तो दैवी शक्तियों में उनका विश्वास था। इससे हटकर जो उस समय साहित्यकार थे उनका दृष्टि कहाँ चला गया? क्षुद्रता में, आम जनता में, मानवता में। हमारा पौराणिक चरित्रों से हटकर उस समय साहित्य में आम जनता को स्थान दिया जाने लगा। और जो उस समय संकीर्ण विचारों थे, जो हमारे जो रूढ़ियां थी, जो सामाजिक कर्मकांड थे, उसके विरुद्ध जो आम जनता के जीवन का साहित्य में उल्लेख होने लगा। और इस रुचि को प्रकट होने का अवसर प्राप्त हुआ भारतेंदु हरिश्चंद्र जी के साहित्य में। भारतेंदु हरिश्चंद्र जी का जीवन काल बहुत ही कम रहा, लगभग 35 वर्ष वह जीवित रहे, लेकिन इतने कम समय में उन्होंने हिंदी साहित्य को अपनी प्रचुर साहित्यिक सामग्री से समृद्ध कर दिया। इसलिए भारतेंदु काल के नाम से हम उनके समय को जानते हैं, भारतेंदु युग।
अब उस समय क्या हुआ, एक राजा शिव प्रसाद सितारे हिंद नाम के एक विद्वान थे। वह अंग्रेजों की जो सरकारी भाषा थी उसका समर्थन करते थे। अंग्रेजों की सरकारी भाषा क्या थी कि हिंदी में अरबी फारसी के शब्दों का प्रयोग अधिक से अधिक किया जाए। तो राजा शिव प्रसाद सितारे हिंद को वो अंग्रेजों का समर्थन करते थे और अंग्रेजों ने उन्हें उनके काम से प्रसन्न होकर सितारे हिंद की उपाधि दी थी। और भारतेंदु जी ने उनका विरोध किया था। भारतेंदु हरिश्चंद्र चाहते थे कि हिंदी में तद्भव शब्दों का, जो संस्कृत से उत्पन्न हुए उन तद्भव शब्दों का और देशज शब्दों का अधिक से अधिक प्रयोग किया जाए। तो भारतेंदु हरिश्चंद्र और राजा शिव प्रसाद सितारे हिंद के विचारों में टकराहट हुआ और भारतेंदु हरिश्चंद्र के योगदान को देखते हुए जो काशी या बनारस के जो विद्वान हैं उन्होंने भारतेंदु के नाम से उन्हें भारतेंदु की उपाधि प्रदान कर उन्हें सम्मानित किया। तो हरिश्चंद्र जी को भारतेंदु की उपाधि दी गई थी काशी के विद्वानों के द्वारा और शिव प्रसाद जी को सितारे हिंद की उपाधि दी गई थी अंग्रेजों के द्वारा। इसी समय क्या हुआ, हिंदी और बांग्ला के दो महान कवि उनका परिचय हुआ, भारतेंदु हरिश्चंद्र और हेमचंद्र जी। हरिश्चंद्र हिंदी के बहुत बड़े साहित्यकार थे और हेमचंद्र जी बांग्ला के। तो दो साहित्यों में आदान प्रदान हुआ, मतलब अनुवाद हुआ बांग्ला से हिंदी में और हिंदी से बांग्ला में, और दो संस्कृतियां और दो भाषाएं एक दूसरे के करीब आई। हेमचंद्र जी ने बहुत सी हिंदी की प्राचीन कविताओं का बांग्ला में अनुवाद किया और भारतेंदु हरिश्चंद्र ने विद्या सुंदर आदि का बांग्ला से हिंदी में अनुवाद किया। इसी प्रकार जाति में जो धार्मिक और सांप्रदायिक आडंबर बन गए थे उससे अपनी रुचियों को हटाकर उन्होंने जीवन की जो वास्तविकता है, मतलब जो यथार्थ है, उसको अपने साहित्य में अभिव्यक्ति प्रदान करने का प्रयास किया गया भारतेंदु हरिश्चंद्र के द्वारा। पहले क्या होता था, जो उपन्यास लिखे जाते थे, जो कहानी लिखे जाते थे, उसमें क्या होता था, बड़े बड़े राजकुमारों का वर्णन किया जाता था। जो बहुत अमीर घर के लोग होते थे, जो राजकुमार होते थे, उनके जीवन की घटनाओं का वर्णन किया जाता था। लेकिन भारतेंदु हरिश्चंद्र के प्रयासों से जीवन के यथार्थ का चित्रण होने लगा और मनुष्य के वास्तविक जीवन के, उसके साधारण जीवन का चित्रण प्रारंभ हुआ और इसे यथार्थवाद के नाम से अभिहित कहा गया। लेकिन भारत जब आजाद नहीं हुआ था उस समय दोनों ही चीजें वास्तविक थी। एक तरफ बड़े बड़े राजा महाराजा थे और दूसरे तरफ आम जनता थी। किंतु जन साधारण को भले ही अपनी लघुता का एहसास था, लेकिन फिर भी वे स्वाभिमानी थे, वे स्वतंत्रता की लड़ाई लड़ रहे थे, आजादी के आंदोलन में अपना योगदान दे रहे थे और उनके मन में यह धारणा घर कर गई कि भारतीय नरेश राजाओं को, जिन्हें पहले यह समझा जाता था कि यह देवताओं के प्रतिनिधि होते हैं, तो उनकी यह धारणा टूट गई, क्योंकि जब राजा भी देवताओं के प्रतिनिधि थे तब भी हमारा देश गुलाम क्यों हो गया, वे बचा क्यों नहीं पाए। इसलिए वह जो राजाओं की जो सत्ता थी उसमें उनका विश्वास हो गया। इसी प्रकार जो धार्मिक वातावरण था, जो धार्मिक प्रवचन था, जो धार्मिक आडंबर था, उसके प्रति भी उनके मन में कोई आस्था और विश्वास नहीं रह गया। इनके होते हुए वे समाज में इतना पाप कर्म कर रहे हैं, घृणित लोग हैं, तो इस धर्म का क्या फायदा।
तो इस प्रकार राजसत्ता का कृत्रिम और जो धार्मिक महत्व था वह समाप्त हो गया। जो राजा को देवताओं का, भगवान का प्रतिनिधि समझा जाता था, यह धारणा टूट गई। और पहले जो मनुष्य होता था, जिसे साधारण, जिसे लघु, जिसे अकिंचन समझा जाता था, दरिद्र समझा जाता था, वह महान दिखलाई पड़ने लगा, वह साहित्य के केंद्र में आ गया। और इस प्रकार उस आम जनता की पीड़ा और कष्ट को जो उल्लेख करने के लिए, उसको अभिव्यक्ति प्रदान करने के लिए जो साहित्य लिखा गया, वही साहित्य यथार्थवादी साहित्य बन गया, जिसने मानवता को बहुत गहराई से स्पर्श किया। और इस यथार्थवादिता में क्या क्या उल्लेख था? उनके जीवन का अभाव, उनके पतन, उनके वेदना का भी अंश प्रचुरता से प्राप्त होने लगा। अब जो आदर्शवादी, यहाँ पर उन्होंने आदर्शवादी साहित्य का भी उल्लेख किया है। पहले जो साहित्य लिखा जा रहा था उसमें आदर्श की भावना विद्यमान थी, जिसे कहते हैं साहित्यिक न्याय। तो जिसमें राम की तरह आचरण करने के लिए कहा जाता है, रावण की तरह नहीं, उसमें रावण की पराजय निश्चित है। तो साहित्य में उस समय एक धारणा यह भी घर कर गई थी, जिसे कहा जाता है आदर्शवादी साहित्यकार। जैसे आप रामायण का जब अध्ययन करेंगे, रामचरितमानस का जब अध्ययन करेंगे, तो उसमें जितने भी पात्र हैं आदर्शवादी प्राप्त हैं। तो उस समय यह धारणा थी कुछ साहित्यकारों में कि यदि सही करोगे तो सही होगा, गलत करोगे तो गलत होगा। तो जैसे भगवान राम सही हैं तो रावण की पराजय निश्चित है। तो साहित्य में इस तरह के प्रतिद्वंदी जो पात्र हैं उनको अभिव्यक्ति प्रदान किया जाने लगा। लेकिन यथार्थवादी साहित्य में ऐसा नहीं होता। आपने अपने सोसाइटी में भी देखा होगा, समाज में भी देखा होगा, जो बहुत ही करप्ट लोग होते हैं, जो बहुत ही घृणित प्रकार के लोग होते हैं, उनके बच्चे भी, उनकी फैमिली भी बहुत अच्छा जीवन जीते हैं, वो भी बहुत अच्छा जीवन जीते हैं। इसीलिए जो हमारे शहीद आजम भगत सिंह हैं, उन्होंने एक निबंध में लिखा है कि मैं नास्तिक हूँ। मतलब जो भगवान लोगों के उनकी गलती की सजा नहीं देता, कोई हत्या कर रहा है, डकैती कर रहा है, चोरी कर रहा है, करप्शन कर रहा है, उसको जो भगवान सजा नहीं देता, तो उस भगवान के होने का क्या औचित्य है, ऐसा उनका मानना था। तो इस प्रकार आदर्शवादी साहित्य क्या कहता था कि जैसा आप करोगे वैसे ही होगा। तो जैसे जो रामचरितमानस है वह आदर्शवादी साहित्य है, भगवान राम मर्यादा पुरुषोत्तम है, सीता आदर्श पत्नी है, लक्ष्मण और भरत आदर्श भाई हैं। लेकिन महाभारत के जो कैरेक्टर्स हैं, भले ही जो धर्मराज युधिष्ठिर हैं, उनमें भी लाख कमियां हैं। उन्होंने अपनी पत्नी को जुए के दांव पर लगा दिया, अपने भाइयों को जुए के दांव पर लगा दिया। तो यह यथार्थवादी साहित्य है, इसको आप समझ सकते हैं। तो यथार्थवादी साहित्य में इस बात का उल्लेख होता है कि मनुष्य में दुर्बलताएं होती है और उसका भी पतन होता है। जरूरी नहीं कि हर व्यक्ति में सिर्फ गुण ही गुण। आदर्शवाद बताता है क्या होना चाहिए, समाज कैसा होना चाहिए, लोग कैसे होने चाहिए, और यथार्थवादी सिर्फ इस बात का चित्रण करता है कि कैसा है, लोग कैसे हैं, सही हैं, गलत हैं, जैसे भी है। और फिर पतन के मुख्य कारण का भी उसमें उल्लेख किया जाता है। और उसमें यह भी बताया जाता है कि यदि किसी व्यक्ति का पतन होता है तो उसके लिए सामाजिक रूढ़ियां भी कहीं ना कहीं उत्तरदायी होती हैं। तो वास्तव में कर्म जिनके संबंध में देश, काल और पात्र के अनुसार यह कहा जाता है कि कोई भी कर्म न तो सही होता है न तो कोई गलत होता है। जैसे जब आतंकवादी लोग किसी की हत्या करते हैं बंदूकों से तो उसे हत्या कहा जाता है, लेकिन जो एक राष्ट्र के सैनिक जो सीमा पर लड़ रहे हैं और दूसरे राष्ट्र के सैनिकों को गोली मारते हैं, उनकी हत्या करते हैं, तो उसे सही समझा जाता है। तो सही और गलत का फैसला देश, काल, परिस्थिति और वातावरण के अनुसार होता है। कोई भी कर्म न तो सही होता है न गलत होता है। कभी वे समाज के द्वारा ग्रहण कर लिए जाते हैं और कभी उन्हें छोड़ दिया जाता है। लेकिन जब कोई कर्म ऐसा हो जो कोई व्यक्ति मजबूरी में करता हो, कोई अपराधी समाज की जो, जैसे आपने पान सिंह तोमर में आपने देखा होगा, पान सिंह तोमर बागी हो जाते हैं। पान सिंह तोमर फिल्म में आपने देखा होगा, इरफान खान की फिल्म आई थी, तो परिस्थितियां उन्हें मजबूर करती हैं। तो मतलब जो दुर्बलताएं हैं व्यक्ति के, जो दुर्बलताएं हैं जिसके कारण वह हथियार उठा लेता है, जिसके कारण वह अपराधी बन जाता है, तो कभी ना कभी उसके मनोवैज्ञानिक कारणों के पीछे जब हम जाकर देखते हैं तब हमको पता चलता है कि समाज कहीं ना कहीं उसके लिए उत्तरदायी है। और जब हम बहुत गहराई से जाकर देखते हैं तब हमको उस व्यक्ति की पीड़ा, उसकी वेदना का पता चलता है। तो साहित्यिक न्याय के व्यवहारिकता में वह संदिग्ध होता है, तथ्यवादी पतन और स्खलन का भी मूल्य भी जानता है। तो इससे हमको यह पता चलता है कि जिस साहित्यिक न्याय की हम बात कर रहे हैं वह जरूरी नहीं कि हर समय सही हो, आदर्शवाद हमेशा सही हो। तो यथार्थवाद हमको बताता है कि वास्तव में सच्चाई क्या है किसी चीज के पीछे, किसी का पतन होता है तो क्यों होता है और क्यों गिरता है। और जैसे समाज में नारी और पुरुष के केवल दो ही संबंध शाश्वत संबंध है कि नारी केवल नारी है और पुरुष केवल पुरुष है, और एक स्त्री और पुरुष में केवल यही एक शाश्वत संबंध होता है। तो वेदना से प्रेरित होकर, आम जनता की वेदना से प्रेरित होकर, और जो आम जनता है उसकी जो अभाव है, उसकी वास्तविक जो स्थिति है, उससे प्रेरित होकर जो साहित्य लिखा जाता है उसे हम कहते हैं साहित्य, यथार्थवादी साहित्य। और बाद में आगे चलकर यह यथार्थवादी साहित्य एक सिद्धांत बन जाता है। और इस प्रकार जब हम यथार्थवादी साहित्य को पढ़ते हैं तब हमको पता चलता है कि लोगों के दुख और कष्टों का कारण क्या है, सामाजिक रूढ़ियां हैं, सामाजिक आडंबर है। इस प्रकार जो अपराधी हैं उनका जब मनोवैज्ञानिक विवेचन किया जाता है तब उसको भी समझने का प्रयास किया जाता है कि कोई व्यक्ति यदि अपराधी बनता है तो समाज की जो परिस्थितियां हैं कहीं ना कहीं वे भी जिम्मेदार होती हैं। और इस प्रकार अपराधियों के मनोविज्ञान का विश्लेषण करके उनमें सुधारने का प्रयास भी किया जाता है साहित्य में। और इससे क्या होता है, इससे व्यक्ति स्वयं का आत्मनिरीक्षण भी करता है। जो अपराधी है या फिर जो पतित व्यक्ति है वो अपनी आत्मनिरीक्षण करता है और शुद्ध होने का भी प्रयास करता है। और इस साहित्य से यह भी पता चलता है कि इस व्यक्ति के अंदर क्या पीड़ा है, किन कारणों से वह अपराधी बना। तो साहित्यकार क्या प्रयास करता है, उस व्यक्ति की पीड़ा और उस सामाजिक परिस्थितियों, आडंबरों और जो कुरीतियों को वह समाज के सामने लाने का प्रयास करता है, जिसके कारण से वह व्यक्ति निगेटिवली, नकारात्मक रूप से प्रभावित होकर क्या बन जाता है? अपराधी बन जाता है। इसी प्रकार स्त्रियों के संबंध में क्या विचार है? स्त्रियों के संबंध में जो नारीत्व है कि वह केवल नारी है, कि वह केवल स्त्री है, यह भाव ज्यादा प्रबल हो जाता है यथार्थवाद में। मातृत्व की जो भावना होती है कि यह एक स्त्री एक माँ है, एक नारी एक माँ है, यह सर्वश्रेष्ठ भावना होती है। लेकिन इसके बावजूद भी केवल उसका स्त्री होना उसके माँ होने के महत्व को कम कर देता है। तो वर्तमान युग की ऐसी प्रवृत्ति है। तो जब मानसिक विश्लेषण के द्वारा जब मनुष्यता इस रूप में पहुंच जाती है और वह यह समझने लगती है कि जो समाज के जो बंधन है, जो समाज की जो रीति रिवाज है, कुरीतियां हैं, वह उसको बाधा, जब उसे ऐसा लगता है कि यह सब बाधा बन गई है, यह सभी कृत्रिम और अवास्तविक है, तब वह क्या करता है? यथार्थवादी साहित्य की रचना करता है, उसे विद्रोह करता है। तो यथार्थवाद केवल क्षुद्रों का ही नहीं अपितु महानों का भी है। तो यथार्थवाद, जैसे मैंने उसका उदाहरण दिया था महाभारत का, महाभारत में बड़े बड़े कैरेक्टर है, कर्ण है और धर्मराज युधिष्ठिर है, ये भी यथार्थवाद से प्रभावित है, है ना। तो वस्तुतः यथार्थवाद का मूल भाव क्या है यहाँ पर? वेदना है। तो आम जनता की जो वेदना है, जो पीड़ा है, यह क्या है? यथार्थवाद का मूल भाव है। और जब सामूहिक चेतना छिन्न भिन्न होकर पीड़ित होने लगती है, सामूहिक चेतना मतलब आम जनता जब बुरी तरह से पीड़ित हो जाती है, प्रभावित हो जाती है, तब उसका निराकरण करना आवश्यक हो जाता है, उसको अभिव्यक्ति प्रदान करना आवश्यक हो जाता है। कुछ लोग कहते हैं कि साहित्यकार को आदर्शवादी होना चाहिए और उसे यह बताना चाहिए कि क्या होना चाहिए, समाज को सही रास्ते पर लेकर जाना उसका दायित्व है। तो क्या एक साहित्यकार को एक धार्मिक प्रवचनकर्ता बन जाना चाहिए कि भैया नैतिक मापदंड है, इनको पालन करना है, कि उसको यथार्थवादी होना चाहिए? तो वह समाज को कैसा होना चाहिए यही आदेश करता है। जो आदर्शवादी साहित्यकार है समाज को यह बताता है कि समाज ऐसा होना चाहिए, और यथार्थवादी साहित्यकार क्या करता है, यहाँ पर वो तुलना कर रहे हैं। यहाँ पर जयशंकर प्रसाद जी यथार्थवादी साहित्यकार और आदर्शवादी साहित्यकार की तुलना कर रहे हैं। अब जो यथार्थवादी साहित्यकार है वो जो समाज जैसा है उसका वैसा ही उल्लेख कर देता है। तो क्या ऐसी परिस्थिति में वह इतिहासकार से ज्यादा महत्वपूर्ण है कि दोनों एक जैसे हैं? क्योंकि जो यथार्थ होता है वह इतिहास की संपत्ति होती है। इतिहासकार भी वही काम कर रहा है, जो जैसा है उसका वह इतिहास लिख रहा है, और यथार्थवादी साहित्यकार भी क्या कर रहा है, जो जैसा है उसका चित्रण कर रहा है। तो इस प्रकार यह चित्रित करता है कि समाज कैसा है या था, किंतु साहित्यकार ना तो इतिहास करता है और ना धर्मशास्त्र प्रणेता, इन दोनों के स्वतंत्र कर्तव्य है। तो जयशंकर प्रसाद जी का कहना है कि साहित्यकार ना तो कोई धर्मशास्त्र का प्रणेता है कि वह धार्मिक रूप से लोगों को मजबूत करे, नैतिक मापदंडों की स्थापना करे, और न ही वह इतिहासकार है, बल्कि इन दोनों से भी वह बहुत कुछ अधिक है।
साहित्य क्या करता है? इतिहासकार और जो धार्मिक प्रेरणा स्रोत है इनमें जो कमी है उसका पूरा करने का प्रयास करता है। और साहित्य समय की वास्तविक स्थिति क्या है इसको दिखाता है, लेकिन इसके बावजूद भी वह आदर्शवाद के साथ सामंजस्य स्थापित करता है। इसी प्रकार इतिहास के साथ भी सामंजस्य स्थापित करता है। तो इस प्रकार जो दुखी जगत है, दुखी संसार है, और जो आनंदपूर्ण स्वर्ग है, मतलब दुख और आनंद दोनों का जो सामंजस्य करता है वही साहित्य है। इसीलिए असत्य अघटित घटना पर कल्पना को वाणी महत्वपूर्ण स्थान देती है। जो निजी सौंदर्य के कारण सत्य पथ पर प्रतिष्ठित होती है, उसमें विश्व मंगल की भावना ओतप्रोत रहती है। और जिस साहित्य में लोगों की वेदना और पीड़ा के साथ उमंग, उल्लास और उमंग दोनों का सामंजस्य हो जाता है, तब उसके माध्यम से वह विश्व के लिए कल्याणकारी हो जाता है। इसी प्रकार किसी भी साहित्य में लोगों की कमियां मतलब लघुत्व और उनकी महानता दोनों का ही सामंजस्य होता है। इस प्रकार साहित्य में किसका उल्लेख होता है? स्वयं की अनुभूति का तो उल्लेख होता है। किसी कवि या लेखक की स्वयं की अनुभूति, जिसे आत्म अनुभूति, स्व अनुभूति कहते हैं, इसका तो उल्लेख होता है। इसके साथ ही साथ जो साहित्यकार की जो भावना होती है वो आम जनता की भावना का भी मूर्त रूप होती है, उसके साहित्य में उसको अभिव्यक्ति प्रदान करता है। इस प्रकार साहित्यकार की भावना और आम जनता की भावना का साधारणीकरण हो जाता है और इससे साहित्य का वास्तविक स्वरूप प्रकट होता है। और हिंदी साहित्य में साधारणीकरण करने के लिए जो सबसे प्रमुख स्रोत है, जो सबसे प्रमुख माध्यम है, वह गद्य है। इसी प्रकार कविता के क्षेत्र में पौराणिक युग की किसी घटना अथवा देश विदेश की सुंदरी के बाह्य वर्णन से भिन्न जब वेदना के आधार पर स्वानुभूतिमय अभिव्यक्ति होने लगी, तब इसे हिंदी में छायावाद के नाम से अभिहित किया गया। अभी तक हमने समझने का प्रयास किया जयशंकर प्रसाद जी के दृष्टिकोण से छायावाद और यथार्थवाद और आदर्शवाद में क्या अंतर है, क्या समानता है। और अब हम देख रहे हैं कि छायावाद पहले क्या होता था, जैसे आपने कामायनी में देखा, कामायनी में जो श्रद्धा के सौंदर्य का वर्णन किया गया है, तो जब किसी सुंदरी के बाह्य वर्णन को छोड़कर, जो रीति काल में होता था, दैहिक सौंदर्य के वर्णन को छोड़कर जब वेदना की अभिव्यक्ति होती है, पीड़ा की अभिव्यक्ति होती है, जैसे महादेवी वर्मा की कविताओं में जिन्हें वेदना की कवित्री कहते हैं, या जयशंकर प्रसाद जी का आंसू है, मतलब खुद की वेदना को जब कोई कवि अभिव्यक्ति प्रदान करता है तब उसे हम छायावादी साहित्य के नाम से जानते हैं। रीति काल में क्या होता था, बाह्य वर्णन की प्रधानता थी, किसी नायिका के बाह्य सौंदर्य का वर्णन किया जाता था और आंतरिक भावनाओं की अभिव्यक्ति नहीं होती थी। लेकिन छायावाद में क्या हुआ, कवि की आंतरिक अनुभूतियों का भी वर्णन होने लगा। तो इस प्रकार जब बाह्य सौंदर्य अथवा बाहरी दृष्टिकोण को छोड़कर जब कवि अपने भीतर की ओर मुड़ता है, जब अपने अंदर की ओर मुड़ता है, अपने खुद की अनुभूतियों की ओर मुड़ता है, तब जब अंदर की ओर जब मुड़ता है कोई कवि, बाहरी दुनिया से अपनी भीतरी दुनिया में प्रवेश करता है, तब उसको अपनी भावनाओं को व्यक्त प्रदान करने के लिए नई प्रकार की भाषा शैली की आवश्यकता होती है, नए प्रकार के वाक्य विन्यास की आवश्यकता होती है।
तो पहले भी जो प्राचीन हमारे संस्कृत के कवि हुए हैं उन्होंने भी छायावादी काव्य लिखे हैं संस्कृत में। जैसे भवभूति, यहाँ पर बहुत सारे संस्कृत के कवियों का यहाँ पर उन्होंने उल्लेख किया है उनकी रचनाओं का, तो ये हमको उस पर उतना डीप में जाने की जरूरत नहीं है, लेकिन यहाँ पर यही बताने का उन्होंने प्रयास किया है। छायावादी काव्य के लिए एक विशेष प्रकार की भाषा शैली, विशेष प्रकार की अभिव्यक्ति शैली की विशेषता होती है, उनकी जरूरत होती है। छायावाद की क्या क्या विशेषताएं हैं? स्वानुभूति का वर्णन, कवि खुद की अनुभूति का वर्णन करता है, प्रकृति का चित्रण करता है, प्रकृति में सर्वत्र एक विराट सत्ता को महसूस करता है और प्रकृति को भगवान का प्रतिबिंब समझता है, उसकी छाया समझता है, इसे कहते हैं छायावाद। तो जब बाहरी दुनिया से प्रेरित होकर कोई कवि अपने अंदर की ओर मुड़ता है, स्वानुभूति को अभिव्यक्ति प्रदान करता है, तब उसे एक नई प्रकार की शब्दावली का उसकी जरूरत पड़ती है ताकि वह अपनी अभिव्यक्ति को मूर्त रूप प्रदान करे। तो जैसे कि आप जानते हैं, शब्दों का अपना अर्थ तो होता ही है, शब्दों का डिक्शनरी में अपना अर्थ तो होता ही है, लेकिन जब हम शब्दों को वाक्यों में प्रयोग करते हैं, अपनी कविता में प्रयोग करते हैं, तब उसे विशेष अर्थ ध्वनित होता है। जो काव्य है उसमें तीन प्रकार की शक्ति होती है, शब्दों में तीन प्रकार की शक्ति होती है, अभिधा, लक्षणा और व्यंजना। तो जो अभिधा शब्द शक्ति होती है, जैसा हम बोलते हैं वैसे अर्थ निकलता है, और अभिधा, लक्षणा और व्यंजना में कुछ अलग अर्थ ध्वनित होता है। तो यह हमको इसके लिए बहुत ही जरूरी होता है। तो अभिव्यक्ति का यह एक अलग ही ढंग है। छायावादी कविता के लिए हमको अभिव्यक्ति की विशेष शब्दावली की जरूरत पड़ी। जैसे मोती के भीतर जो खूबसूरती होती है, उसी प्रकार की खूबसूरत भाषा की जरूरत हमको छायावाद में पड़ती है। तो यह बहुत सारे संस्कृत के कवियों का उन्होंने उल्लेख किया है, इस पर मैं डिटेल में नहीं जाऊंगा और न ही मुझे संस्कृत इतनी आती है। तो इस प्रकार शब्द और अर्थ का जब सही ढंग से प्रयोग किया गया, विशेष तरीके से प्रयोग किया गया, लाक्षणिक ढंग से और व्यंजना शब्द शक्ति का प्रयोग किया गया, तब इस प्रकार की विचित्रता का सृजन करके छायावाद ने जन्म लिया। तो यहाँ पर उन्होंने लिखा हुआ है किस प्रकार से हम उन शब्दों का प्रयोग करते हैं, संस्कृत के कवियों ने किस प्रकार का प्रयोग किया, मतलब जो कहते हैं उससे अलग ही अर्थ निकलता है। जैसे यहाँ पर उन्होंने एक एग्जाम्पल दिया है, वे आंखें कुछ कहती हैं। अब आपको मालूम है कि आंखें तो कुछ कह नहीं सकती, लेकिन आंखों से आंखों का मौन संभाषण भी होता है। जैसे सपोज करिए कि दो लड़के और लड़कियां एक दूसरे को पसंद करते हैं, एक ही कॉलेज में पढ़ते हैं और किसी शादी या विवाह समारोह में मिले, दोनों दोनों लड़कियां एक दूसरे से मिले, ज्यादा उनमें परिचय है नहीं, सिर्फ जानते हैं। अब दोनों की नजरें मिली, भले ही दोनों चुप है लेकिन नजरों की भाषा बहुत कुछ कर रही। किसी शायर ने कहा भी है, नजर ने नजर से मुलाकात कर ली, नजर ने नजर से मुलाकात कर ली, रहे दोनों खामोश और बात कर ली। तो आप समझ सकते हैं कि नजरें कभी बात करती हैं कि आंखें बात कर सकती नहीं कर सकती, लेकिन निगाहों की भी अपनी भाषा होती है। तो इस प्रकार के वाक्यों और उसका प्रयोग होता है। इसी प्रकार जो उसकी ध्वनि, जो ध्वनि होती है छायावादी काव्य में, जो काव्य में हम पढ़ते समय जो ध्वनि का हम महसूस करते हैं, जो नाद सौंदर्य होता है, यह भी उसमें क्या है, एक विशेष प्रकार की खूबसूरती और एक तड़प को जन्म देता है। जैसे वे आंखें में वे एक विचित्र तड़प उत्पन्न कर सकता है। मतलब छोटे छोटे जो शब्द होते हैं उनमें भी जीवन होता है, मतलब उन शब्दों में बहुत गहन अर्थ छुपे रहते हैं। तो ये सब उन्होंने छायावाद के बारे में उन्होंने बताने का प्रयास किया है। तो यहाँ पर उन्होंने लिखा है, कवि की वाणी में यह प्रतिमान छाया युवती के लज्जा भूषण की तरह होती है। तो मतलब जैसे कोई नायिका है, नायिका में लज्जा दो प्रकार से होती है। एक तो जब नायिका बहुत ही लज्जा में होती है तो वह घूंघट ढक लेती है, सिर में घूंघट डाल लेती है, एक तरीका यह हो गया, तो यह भी उसका सौंदर्य है, लज्जा भी नारी का सौंदर्य है। दूसरा सौंदर्य है कि कोई महिला जब किसी पुरुष को देखती है या फिर कोई लड़की किसी लड़के को देखती है तो वो क्या है, बिल्कुल लाल हो जाती है शर्म से, यह भी उसका एक सौंदर्य है। तो हालांकि आजकल ऐसा बहुत कम होता है, अभी तो वर्तमान जो समय है आधुनिकतावादी समय में ऐसा बहुत कम होता है, लेकिन फिर भी ऐसा होता है कि यदि कोई लड़की या लड़का एक दूसरे को पसंद करते हैं और जब उनका मुलाकात होता है तो प्राय इस तरह की परिस्थितियां पैदा हो जाती है। तो ये जो यौवन के भीतर जो यह जो लज्जा है, किसी को देखकर बिल्कुल गाल आरक्त हो जाते हैं, लाल हो जाते हैं, तो यह घूंघट वाली लज्जा नहीं है, बल्कि एक अलग ही प्रकार की लज्जा है। तो इस प्रकार यह सभी छायावाद की विशेषताएं हैं। तो इसी प्रकार उन्होंने विभिन्न प्रकार की उपमाएं देने का प्रयास किया है। यह सब आप अपने किताब में पढ़ लीजिएगा, इस पर ज्यादा मैं डीप में नहीं जाऊंगा। तो इस प्रकार कहने का मतलब यह है कि प्राचीन समय में छायावाद अपना स्थान बना चुका था। मतलब यह छायावाद आज का छायावाद नहीं है, वर्तमान समय में जिसे हम छायावाद कहते हैं वह वास्तव में अंग्रेजी के जो रोमांटिसिज्म है, जो Keats, Shelley, Tennyson, William Wordsworth, ये रोमांटिक कवि हैं अंग्रेजी के 18वीं शताब्दी के, रोमांटिसिज्म छायावाद, तो यह उससे प्रेरित है। लेकिन ऐसा हम नहीं कह सकते यह सिर्फ उसी से प्रेरित है, बल्कि हमारे जो संस्कृत जो काव्य है, है ना, हमारे बहुत ही समृद्ध परंपरा रही है संस्कृत साहित्य की, उसमें यह छायावाद पहले से चला रहा है। मतलब छायावाद की जो विशेषताएं हैं हमारे संस्कृत साहित्य में पहले से ही देख पा रहे थे जो विशेषताएं हैं उनको। तो इस प्रकार प्राचीन साहित्य में छायावाद अपना स्थान बना चुका है। तो इस प्रकार इसमें अभिव्यक्ति का एक अलग ही ढंग होता है, जिसमें कोई बात सीधे साधे ढंग से नहीं बल्कि घुमा फिराकर कही जाती है, जिसे वक्रोक्ति कहते हैं। तो इस प्रकार हम कह सकते हैं जब लोगों की वेदना, जो लोगों की पीड़ा, उनकी वेदना और जो कवि की जो चेतना है, है ना, ये दोनों जब मिल जाते हैं, जब दोनों में सामंजस्य स्थापित हो जाता है, दोनों को अभिव्यक्त करने का वह प्रयास करता है, तब उसके जो अंदर की अनुभूति होती है, कवि की आंतरिक अनुभूति जब अभिव्यक्ति उसको जब वह प्रदान करता है तो उसकी खुद की अभिव्यक्ति नहीं होकर बल्कि पूरे समाज की अभिव्यक्ति बन जाती है और समाज के लोगों की जो भावनाएं हैं उसमें वह परिलक्षित होता है। इसे हम साधारणीकरण भी कर सकते हैं। और इस प्रकार की भाषा छायावादी कविता में प्रयोग में लाया जाता है। इसलिए ऐसा छायावाद किसी भाषा के लिए शाप नहीं हो सकता। मतलब छायावाद का उस समय बहुत लोग क्रिटिसाइज कर रहे थे, छायावाद की उस समय बहुत ही आलोचना हो रही थी, तो उसके संबंध में उन्होंने लिखा है कि इस प्रकार का जो छायावाद है वह लोक मंगलकारी है, लोगों के लिए कल्याण करने वाला है। तो इस प्रकार जब भाषा का परिमार्जित रूप छायावाद में प्रयोग किया जाने लगा, भाषा में सुधार होने लगा, तो वास्तव में जो खड़ी बोली हिंदी का जो चरम रूप है वह कहाँ दिखाई देता है हमको? छायावाद में दिखाई देता है, और साहित्य जगत ने इसका स्वागत भी किया। तो हिंदी के आरंभ में छायावाद ने भारतीय साहित्यिकता का ही अनुकरण किया। तो शुरुआत में जो छायावाद है उसने हिंदी के प्राचीन कवियों का ही अनुकरण किया, यहाँ पर यह कहा जा रहा है। तो यहाँ पर कुछ लोग बोलते थे कि जो भारतीय जो छायावाद है, रहस्यवाद है, अंग्रेजी के रोमांटिसिज्म से प्रेरित है, तो उसको उन्होंने यहाँ पर क्लियर करते हुए लिखा है जयशंकर प्रसाद जी ने, यह वास्तव में जो हमारे प्राचीन भारतीय साहित्य है, संस्कृत साहित्य है, उसका अनुकरण किया है। तो इस प्रकार कुंतक के शब्दों में अतिक्रांत प्रसिद्ध व्यवहार सरणी के कारण कुछ लोग इन छायावाद में अस्पष्टता का भी रंग देख पाते हैं। मतलब कुछ लोग कहते हैं कि छायावाद अस्पष्ट है, कवि क्या कहना चाहता है पता ही नहीं चलता। तो कभी कभी ऐसा होता है कवि की अनुभूति और शब्दों में सामंजस्य नहीं होता, कवि जो कहना चाहता है उसकी जो भावनाएं हैं वह शब्दों में अभिव्यक्त नहीं कर पाता, शब्दों का चुनाव सही ढंग से नहीं कर पाता, या फिर कहीं कहीं पर उसके हृदय और मस्तिष्क में मेल नहीं हो पाता, मतलब उसके भावनाओं में और शब्दों में कोई सही ढंग से मेल नहीं हो पाता। तब कभी कभी ऐसा हो जाता है कि हमको कुछ बातें समझ में नहीं आती। लेकिन सिद्धांत रूप में हम ऐसा नहीं कर सकते कि यदि कुछ अस्पष्ट है, छाया मात्र है, जिसमें वास्तविकता बिल्कुल भी नहीं है, वही छायावाद है। तो उन्होंने कहना चाहा कि छायावाद सिर्फ अस्पष्टता नहीं है। कभी कभी ऐसा होता है कवि अपनी अनुभूतियों को शब्दों में अभिव्यक्त नहीं कर पाता है, सही शब्दों का चुनाव नहीं कर पाता, तो कभी कभी वो चीजें हमको समझ में नहीं आ पाती। तो हम कभी ऐसा नहीं कर सकते कि भाई छायावाद है वो अस्पष्ट है, अस्पष्टता उसका गुण है। हाँ, मूल में यह रहस्यवाद भी नहीं है, प्रकृति विश्वात्मा की छाया या प्रतिबिंब है, तो यह रहस्यवाद भी नहीं। उन्होंने कहा जैसे अंग्रेजी में जो रोमांटिसिज्म है जिसे वास्तव में हम रहस्यवाद कहते हैं, तो यह वैसा रहस्यवाद भी नहीं है। प्रकृति क्या है? विश्वात्मा की छाया या प्रतिबिंब है। मतलब ऐसा माना जाता है जो प्रकृति है वह, जैसे अरस्तु का अनुकरण सिद्धांत में भी आपने देखा होगा, विचार या प्रत्यय ही या भगवान के दिमाग में जन्म लेते हैं और उसका वह प्रतिबिंब है। उसी प्रकार छायावाद में यह समझा जाता है कि जो दुनिया है जिसमें हम रहते हैं वह वास्तव में उस परमात्मा की सृष्टि है, परमात्मा की छाया प्रतिबिंब है। इसलिए प्रकृति को काव्यगत व्यवहार में ले आकर छायावाद की सृष्टि होती है, यह सिद्धांत भी भ्रामक। और यह भी कहना कि केवल प्रकृति का चित्रण करना जरूरी है या फिर छायावाद की एक प्रमुख विशेषता यह है कि प्रकृति को यदि आप कविता में ले आते हैं तब छायावाद की सृष्टि कर देता है, यह सिद्धांत भी भ्रामक है। इस प्रकार उन्होंने कहा है कि केवल रहस्यवाद या केवल प्रकृति चित्रण ही छायावाद नहीं है, बल्कि इसमें बहुत सारी बातें आती हैं।
यद्यपि प्रकृति का जो आलंबन रूप है, आधार रूप है, स्वानुभूति का प्रकृति से तादात्म्य नवीन काव्य धारा में होने लगा है, किंतु प्रकृति के संबंध रखने वाली कविता को ही छायावाद नहीं कहा जा सकता। केवल हम यह नहीं कह सकते कि किसी कविता में यदि प्रकृति का चित्रण किया गया है तो वह छायावादी कविता है। प्रकृति जरूर है कि वह आलंबन रूप में साहित्य में आता जरूर है, लेकिन नहीं कह सकते कि किसी में खाली प्रकृति का चित्रण किया गया तो यह कविता छायावाद है। तो इस प्रकार उन्होंने स्पष्ट करने का प्रयास किया है कि छायावाद केवल रहस्यवाद नहीं है, छायावाद केवल प्रकृति का चित्रण नहीं है, छायावाद केवल स्वानुभूति का ही वर्णन नहीं है, बल्कि जो लोगों की वेदना है, जो पीड़ा है, जो उसकी अनुभूति है, उनको इन सब के साथ मिलाकर जब कवि मूर्त रूप प्रदान कर देता है, कविता लिख देता है, तब इन सब का जो प्रभाव होता है वह होता है छायावाद। इस प्रकार छाया भारतीय दृष्टि से अनुभूति और अभिव्यक्ति की भंगिमा पर अधिक निर्भर करती है। मतलब छायावाद क्या है? कवि की अनुभूति और किस प्रकार वह उसे अभिव्यक्ति प्रदान करता है सामंजस्यपूर्ण ढंग से, तब छायावाद का जन्म होता है। तो छायावाद की क्या क्या विशेषता है? ध्वन्यात्मकता, जिसमें कुछ खास ध्वनि हो, कुछ खास नाद हो, गूंज हो, जिसको पढ़ने में आपको मजा आता हो। लाक्षणिकता, जैसे अभिधा, लक्षणा और व्यंजना शब्द शक्ति, लक्षणा और व्यंजना का प्रयोग होना चाहिए। सौंदर्य में प्रतीक विधान होना चाहिए, बहुत ही सुंदर सुंदर प्रतीकों का प्रयोग होना चाहिए। जैसे निराला जी ने लिखा है संध्या सुंदरी, है ना, आसमान से जो संध्या सुंदरी धीरे धीरे नीचे नीचे उतर रही है। या फिर महादेवी वर्मा की कविताओं में जो दीप है, है ना, मैं नीर भरी दुख की बदली है, तो ये सारे प्रतीक हैं। तो इस प्रकार की जब अनुभूति का वर्णन किया जाता है कविता में, तो यह छायावाद की विशेषता है। और अपने भीतर से मोती के पानी की तरह अंतर स्पर्श करके भाव समर्पण करने वाले व्यक्ति छाया कांतिमय होती है। मतलब जब अंदर की अनुभूति को, अपनी आंतरिक अनुभूतियों को जब शब्दों के द्वारा कवि इस प्रकार से वर्णन करता है तो उसमें एक नाद होता है, गूंज होता है, लक्षणा शब्द शक्ति का उसमें प्रयोग होता है, लक्षणा और व्यंजना का, और सौंदर्यमय अनुभूति, सौंदर्यमय प्रतीक विधान का प्रयोग किया जाता है, विशेष प्रकार की शब्दावली का प्रयोग किया जाता है, तब इन सब का जो सम्मिलित रूप जो हमें प्राप्त होता है, वह जो साहित्य प्राप्त होता है, तो वह क्या होता है? वह छायावादी साहित्य होता है। तो इस प्रकार आप लोगों ने इसे भली भांति समझ लिया होगा। और यह निबंध काव्य कला तथा अन्य निबंध संग्रह में संकलित है। यदि आपने इस लेक्चर को समझ लिया होगा तो कमेंट बॉक्स में कमेंट लिखकर जरूर बताएं। और यह तो आपको इसका, मुझे लगता है कि निबंध आपके पास होगा, बहुत सारे विश्वविद्यालयों के सिलेबस में है। और आप जो आचार्य रामचंद्र शुक्ल का जो मैंने बताया जो निबंध काव्य में लोकमंगल की साधना अवस्था, उस पर जो मेरा वीडियो है उसको भी जाकर जरूर देखें। मैं कमेंट बॉक्स में कमेंट लिखकर जरूर बताएं कि आज का यह लेक्चर कैसा लगा और इसे लाइक भी करें। कुछ छात्रों की यह शिकायत रहती है कि मैं सिर्फ इसको पढ़ देता हूँ किसी भी कंटेंट को, तो ऐसा नहीं है। यह निबंध तो यह मैं बिना देखे ही आपको एक्सप्लेन कर सकता था, लेकिन आप स्क्रीन पर जब आप इसे देखते हैं तो इसका प्रभाव कुछ दूसरा भी होता है। तो वास्तव में मैं पहले पढ़ देता हूँ फिर आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ। तो कुछ लोग इसमें मेरे आलोचक भी हैं, अच्छी बात है कि उनको कोई चीज़ अच्छी नहीं लगती तो बताते हैं, लेकिन मेरा प्रयास वास्तव में क्या रहता है प्रॉपर तरीके से आप लोगों तक किसी बात को लेकर आना। तो ये जो निबंध आप स्क्रीन पर देख रहे हैं तो आपको पता है कि मैं यही निबंध पढ़ा रहा हूं और इसी के बारे में आपको बता रहा हूं। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।